आज दिल्ली का एतिहासिक राम लीला मैदान भारत की राजनीती के एक बड़े उलट फेर का फिर से गवहा बन गया आज अर्विंद केजरिवाल ने दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में दूसरी बार शपत ली पिछली बार आम लोगों के बीच राम लीला मैदान में शपत ली थी तो इस बार जनता ने अर्विंद केजरिवाल को प्रचंड बहुमत दिया था तो इस बार जनता को जब वोगा पांचार केजरी बार, केजरी बार, केजरी बार इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची श्रधा और निश्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखुँगा मैं मुख्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा अब गुपनियता की शपत मैं अर्विन केजरिवाल इश्वर की शपत लेता हूँ के जो विशे मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की मुख्यमंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्शित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप में संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा मैं मनीश सिसोद्या इश्वर की शबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापेद भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची शद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दुएश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विदी के अनुसार नियाए करूँगा गुपनियता की शपत मैं मैं मनीश सिसोदिया इश्वर की शपत लेता हूँ जो विशे मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप में संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा मैं आसे मेहमत खान इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्तापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची शद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद अंतकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पक्षपाद अनुराग या दुएश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा संविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा गुपनियता की शपद मैं आसिम हमद खान इश्वर की शपद लेता हूँ के जो विशे मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की मंत्री के रूप में अपने करतवयों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्शित हो मैं परत्यक्ष अथवा अपरत्यक्ष रूप में मैं परत्यक्ष अत्वा परत्यक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा मैं संदीब कुमार इश्वर की शबत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के संविदान के प्रती सची सद्धा और निश्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतकरण से निर्वान करूँगा तथा मैं भह या प्रक्षपात अनुराग या दुवेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविदान और विदी के अनुसार नियाए करूँगा गुपनियता की शपत मैं संदीब कुमार इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वैक्तियों को तब के सिवाय जबकि मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निर्वान के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रतेक्ष अत्वा अप्रतेक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा मैं मंत्री के रूप में अपने करतवियों का शद्धा पूर्वक और शुद अंतकरन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सम्विदान और विदी के अनुसार नियाए करूँगा सम्विदान और विदी के अनुसार मैं आए करूँगा गुपनियता की शपत मैं सतेंद्र जैन इश्वर की शपत लेता हूं के जो विशे मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबके मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना आवश्चित हो अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना आवश्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा मैं गोपाल राय इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची स्रधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूँगा मैं मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रधा पूर्वक और सुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं गोपाल राय इश्वर की सपत लेता हूँ की जो विशे मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबके सिवाए जबके मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना आपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा मैं जितेंद्र सिंग तोमर ईश्वर की शपद लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्ताफित भारत के सम्यदान के प्रती सची स्रद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अक्षुन रखूँगा मैं मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का शद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूँगा अनुराग या दोएश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्यदान और विदी के अनुसार नियाए करूँगा मैं जितेंदर सिंग्तोमर इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वन के लिए ऐसा करना पेक्शित हो अपने कर्टब्यों के समयक दिवन के लिए ऐसा करना पेचित हो, मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा। पंक्तियां थोड़ी पुरानी हैं, लेकिन आज की परिस्तितियों में ये पंक्तियां अर्विंद केजरिवाल के उपर सटीक बैठती हैं। भारत की राजनीती बदले और भारत विकास के और अग्रसर हो। भारत की प्रभता और अखंडता अख्षुन रखूँगा। मैं मंतरी के रूप में शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतेकरण से निर्वेन करूँगा।